नमस्कार दोस्तों, मैं Gangesh Shukla आप सबका फिर से स्वागत करता हूं। हमने पिछले लेक्चर में कवर किए थे बहुत सारी थियरीज और जस्ट हमारी प्लेट टेक्टोनिक्स थियरी खत्म हुई है। पार्ट 3 आप लोगों ने देखा होगा, I hope आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अभी हम थियरी से बढ़ के अब आगे जा रहे हैं। अब कहाँ जा रहे हैं हम लोग? माउंटेन्स की तरफ, Types of mountains. अगर आपको याद हो पिछले लेक्चर में हमने क्या किया था, हमने पिछले लेक्चर में एक एक्टिविटी की थी जिसमें हमने मैपिंग भी करवाया था, है ना। आपने सारे के सारे माउंटेन रेंजेस को क्या किया था, एक वर्ल्ड मैप में देखा था और मैंने आपसे आग्रह भी किया था कि आप क्या करिए, वो जितने भी मैप्स में जो माउंटेन्स दिख रहे हैं उसका स्क्रीनशॉट लेके अपने घर पे प्रैक्टिस करना। I hope आप लोगों ने उसको ज़रूर किया होगा। अब उन माउंटेन्स को आज हम क्या करेंगे, डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। हमारे पास वर्ल्ड ओवर अगर कहा जाए तो भाई कुछ मेजर प्रकार के माउंटेन्स पाए जाते हैं। जैसे कि पहला प्रकार आपको दिख रहा होगा फोल्ड माउंटेन्स। फोल्ड माउंटेन्स कैसे बनते हैं ये आपको पहले भी बताया गया था, अभी भी बताया जाता है। प्लेट टेक्टोनिक्स थियरी में जब किसी चीज़ का क्या हो रहा था, कन्वर्जेंस हो रहा था ना, मतलब दो चीज़ टकरा रही थी तो क्या बन रहा था आपका फोल्ड माउंटेन्स बन रहा था, है ना। वो ओशियानिक प्लेट हो सकती है और कॉन्टिनेंट प्लेट हो सकती है, या तो कॉन्टिनेंट प्लेट हो सकती है, कॉन्टिनेंट प्लेट, दो कॉन्टिनेंट प्लेट टकरा ले, या फिर एक ओशियानिक और एक कॉन्टिनेंट प्लेट टकरा ले, तो दोनों में ही क्या बनेगा आपका फोल्ड माउंटेन्स बनना तय है। और मैंने आपको पेपर के फॉर्मेट में भी बताया था, ऐसे पेपर मैंने फोल्ड किया था तो आप लोगों ने देखा था कि भाई ये पेपर जो था कि भाई अगर ये दोनों तरफ से टकरा रहा है तो ये ऐसे कुछ फोल्ड हो रहा है, आपको ये डायग्राम दिख रहा है, तो ये है आपका फोल्ड माउंटेन्स, ठीक है। फोल्ड माउंटेन्स के एग्जाम्पल्स बहुत सारे वर्ल्ड ओवर अवेलेबल हैं। फोल्ड माउंटेन्स कुछ इस प्रकार से दिखते हैं, अगर आप देख पा रहे हो यहाँ पे, ये आपके फोल्ड माउंटेन्स है, ऊंची ऊंची पर्वतें दिखेंगी, श्रृंखला दिखेगी आपको। और देखो आप देख रहे होगे कि ये छोटा माउंटेन बड़ा होते जा रहा है, देख रहे हो, तो ये क्या है, फोल्डेड माउंटेन्स है सारे के सारे फोल्ड माउंटेन्स। उसके बाद दूसरा नंबर आपको दिखेगा क्या, ब्लॉक माउंटेन्स। ब्लॉक माउंटेन्स आपको कुछ इस प्रकार से दिखेगी। हमने आपको याद होगा इसमें बताया था हॉर्स्ट और ग्रैबन, है ना। ऊपर के हिस्से को कुछ कहा जा रहा था, जो ऊपर आपको दिख रहा है उसको क्या कहा जा रहा था, आप उसको जरूर कमेंट सेक्शन में लिखिए। और जो नीचे था उसको क्या कहा जा रहा था, अगर आपको याद हो तो उसको जरूर लिखिएगा। और ये जो ब्लॉक माउंटेन्स है इसको भी अभी हम लोग डिटेल में देखेंगे। ये ब्लॉक माउंटेन्स कुछ इस प्रकार से दिखते हैं दुनिया भर में। देखिए ये आप फोल्ड माउंटेन से एकदम समझ पा रहे हो कि कितने अलग है, है ना भाई। ये यहाँ ख़त्म हो रहा है, उसके बाद ये दूसरा, और ये बीच में खाई बन रही है, फिर बाद में ये मतलब थोड़ा ऊपर ऊपर कैसा है, फ्लैट टाइप है, पीक वगैरह जो है थोड़ा बहुत मुश्किल से मिल रही है यहाँ पे। फिर आगे बढ़ते हैं, कुछ माउंटेन्स ऐसे होते हैं जो वोल्केनिक माउंटेन्स होते हैं, मतलब वोल्केनिक इरप्शंस उसमें ज़्यादा हो रहे होते हैं, ठीक है। देखो आपको दिख रहा होगा ये वोल्केनिक इरप्शन यहाँ पे ज़्यादा दिख रहा है।
जैसे कि एग्जाम आपके लिए एक स्पेसिफिक अगर एग्जांपल दिया जाए तो भाई माउंट एटना है ना, सिसली में है आपके इटली में माउंट एटना, माउंट फुजियामा, ठीक है। आपका ये सब क्या है, वह माउंटेन है, लेकिन कैसे माउंटेन है आपके, वोल्केनिक माउंटेन है, यानी कि वोल्केनोस यहाँ से क्या करते हैं, एक्सप्लोड करते हैं। और लास्ट में आपके पास कुछ माउंटेन्स बचते हैं, वो माउंटेन्स किस किस श्रेणी में आएंगे, वो रेसिडुअल माउंटेन्स है, मतलब कुछ बचे खुचे, रेसिडुअल मतलब कुछ बचा हुआ, कुछ मतलब छूटा हुआ। अब ये रेसिडुअल मतलब क्या बचा हुआ खुचा हुआ, मतलब ये भाई ये बहुत समय पहले बहुत बड़े माउंटेन्स हुआ करते होंगे, लेकिन समय के साथ साथ क्या होगा भाई, इंसान भी बूढ़ा हो जाता है, वैसे माउंटेन भी क्या हो जाता है, बूढ़े हो जाते हैं भाई। पहले के समय कुछ ऐसे बड़े माउंटेन्स होंगे, फिर धीरे धीरे अब हवा पानी इन सब का रगड़ खाते हुए क्या हो गया, ये रेसिडुअल हो गए, मतलब आज के समय आपको माउंटेन्स नहीं दिखेंगे, जंगल जैसे दिखेंगे। ये देखो, ये आपके कुछ रेसिडुअल माउंटेन्स है, आपको हल्की फुल्की पीक दिखेगी, बाकी आजू बाजू सब प्लेन के मैदान दिखेंगे। ये क्या है आपके रेसिडुअल माउंटेन्स। अब हर माउंटेन्स को अब क्या करेंगे हम लोग, थोड़ा सा और डिटेल में स्टडी करने की कोशिश करेंगे, बट हम लोग पहले भी क्या करते हैं, थोड़ा क्लासिफिकेशन करने की कोशिश करते हैं। Classification in the sense age wise classification करेंगे, उनके लोकेशन वाइज क्लासिफिकेशन करेंगे और उनके स्ट्रक्चर वाइज क्लासिफिकेशन करेंगे। अब एज वाइज अगर क्लासिफिकेशन करना है तो हम किसी इंसान का तो क्लासिफिकेशन कर नहीं रहे हैं कि भाई उसका बर्थडे 2-4 साल पहले था, या कोई बुजुर्ग है तो उसका बर्थडे मान लेते हैं भाई पैदा हुआ होगा 60 साल पहले तो उसका इस दिन पे बर्थडे है तो हमको पता रहेगा। लेकिन माउंटेन्स का जन्म कब हुआ, माउंटेन्स जैसे हिमालय, हिमालय कब पैदा हुआ, मान लेते हैं दूसरे माउंटेन रॉकीज ये कब पैदा हुए, एंडीज ये सब पैदा कब हुए, तो इनका जो टाइम स्केल रहेगा वो अगर आपको याद हो, मैंने बहुत पहले आपको पढ़ाया था है ना, इसके पहले आपके बहुत सारे लेक्चर्स हुए, उसमें जियोलॉजिकल टाइम स्केल करके था। जियोलॉजिकल टाइम स्केल के मुताबिक हम क्या करेंगे, इनको क्लासीफाई करेंगे कि भाई कौन सबसे ज़्यादा पुराना है, कौन सबसे ज़्यादा नया है, है ना। हमने अगर मैपिंग में आपने देखा होगा तो हमने बताया था कि भाई एक माउंटेन जो है हमारा हिमालय, वो क्या है, बहुत यंगेस्ट माउंटेन है। एंडीज को भी हमने बोला था ये भी one of the youngest mountain है। लेकिन एक माउंटेन था एपेलिचिन माउंटेन, है ना, याद होगा अगर आपको, माउंटेन रेंज कहाँ पे थी, वो माउंटेन रेंज आपके कहाँ पाई जाती है, यूएसए। वो भाई बोला गया कि भाई बहुत ही ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज है। सेम हमारे इंडिया में भी हिमालय कैसा है भाई आपका, वेरी यंग माउंटेन, लेकिन इंडिया में ही रह के एक माउंटेन रेंज है अरावली, उसको ओल्ड माउंटेन में कहा जाता है। क्यों ओल्ड बोला जाता है, क्यों यंग बोला जाता है, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा और डिटेल में जाते हैं। अब थोड़ा सा देखते हैं स्पेसिफिकली ये classification of mountains. Classification of mountains on the based of period of origin. अगर हम देखें यहाँ पे आपके चार प्रकार के माउंटेन्स के क्या दिए गए हैं भाई, टाइम पीरियड के हिसाब से उनका नाम दिया गया है, जैसे कि pre Cambrian mountains, Caledonian mountains, Hercynian mountains और अल्पाइन माउंटेन्स। अब सर ये क्या कहना चाहता है, तो पहले देख लेते हैं कि इसकी ईयर क्या कह रही है। प्री कैम्ब्रियन माउंटेन्स कहा जाता है कि 4.6 बिलियन ईयर अगो से लेके 0.5 बिलियन ईयर अगो तक की कहानी कहता है, ठीक है। 4.6 बिलियन ईयर अगो से लेके 0.5 बिलियन ईयर अगो तक क्या कह रहा है ये, आपको बता रहा है कि इसकी एज ये है। कैलेडोनियन माउंटेन्स में वो माउंटेन्स आएंगे जो कि 430 मिलियन ईयर अगो, यहाँ बिलियन बोला था, है ना, अगर मिलियन में जाएंगे तो 4600 मिलियन ईयर अगो से लेके 541 मिलियन ईयर अगो। अगर कैलेडोनियन माउंटेन की मिलियन में बात करें तो 430 मिलियन ईयर अगो से लेके 380 मिलियन ईयर अगो तक की जिसकी एज होगी, या फिर मान लेते हैं उस समय जो पैदा हुआ होगा वो आपका कैलेडोनियन माउंटेन्स में आएगा। हर्सिनियन माउंटेन्स में कौन से आएंगे, तो भाई 340 मिलियन ईयर अगो से लेके 225 मिलियन ईयर अगो के बीच में जो माउंटेन का जन्म हुआ, या कह सकते हैं कि उनका फॉर्मेशन हुआ, उसे हर्सिनियन माउंटेन में बोलेंगे। और लास्ट में आपका यंगेस्ट माउंटेन में कौन से है, अल्पाइन माउंटेन, जो कि 65 मिलियन ईयर अगो से लेके आपका कह सकते हैं 7 मिलियन ईयर अगो के आसपास में इनका जन्म हुआ है। अब ये कौन से कौन से माउंटेन्स है, तो ये सारे माउंटेन्स तो यहाँ लिखे हुए, बट ये आपके माउंटेन्स जो है ये कौन से पीरियड में दिखेंगे वो भी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आपको कैम्ब्रियन दिख रहा है, pre Cambrian geological time scale अगर आपने नहीं पढ़ा हो अच्छे से तो आपको बता दो कि प्री कैम्ब्रियन जो है एक क्या था स्पेसिफिकली आपका पीरियड में था, ठीक है। ये देखो पीरियड, इपॉक, एरा, कुछ याद आ रहा हो तो देखो, ये देखिए अभी हम लोग जो चर्चा करने जा रहे हैं आगे उस पर ध्यान दीजिएगा। देखो हम बात कर रहे हैं कैम्ब्रियन, कैम्ब्रियन किस में आएगा, पीरियड में। कैम्ब्रियन पीरियड कब से स्टार्ट हो रहा है भाई, 500 मिलियन ईयर अगो के आसपास। हम बोल रहे हैं प्री कैम्ब्रियन, मतलब कैम्ब्रियन से पहले की बात हो रही है, तो 500 मिलियन के नीचे, यानी प्रोटोजोइक, आर्कियन, हेडियन, इयॉन के आसपास में जो बने होंगे उसे हम लोग क्या बोलेंगे, प्री कैम्ब्रियन। उसके ऊपर आप देखोगे यहाँ सिलूरियन, डिवोनियन, कार्बोनिफेरियस, परमियन, है ना, फिर बाद में टर्सरी। अब भाई आप बताओ सबसे यंगेस्ट माउंटेन कौन सा होगा, जो टर्सरी एज में बना होगा, है ना, वही क्या होगा आपका सबसे यंगेस्ट माउंटेन होगा। जो भाई कैम्ब्रियन होगा वो टर्सरी से क्या होगा, बड़ा होगा। कैम्ब्रियन में यहाँ जो पैदा हुआ होगा या जो बना होगा जो माउंटेन, वो क्या होगा, सबसे ओल्डेस्ट कहा जाएगा, है ना। और कैम्ब्रियन से भी पहले जो बना होगा उसे और भी ओल्डेस्ट कहा जाएगा। यानी हम कह सकते हैं जितना इस चार्ट के नीचे जो अगर कोई माउंटेन रेंज दिख रहा है वो ओल्डेस्ट होगा, और जो जितना ऊपर दिखेगा वो यंगेस्ट होगा। तो याद रखिएगा, कैम्ब्रियन याद रखो, सिल्यूरियन याद रखो, डिवोनियन याद रखो, कार्बोनिफेरियस याद रखो, परमियन पीरियड याद रखो और टर्सरी पीरियड याद रखो। परमियन पीरियड याद रखना ही पड़ेगा क्योंकि आपको पता है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी थी, उधर से स्टार्ट हो रही थी, है ना। फिर आपको ये भी याद रखना पड़ेगा टर्सरी पीरियड भी, क्योंकि यहाँ पे आपका 50 मिलियन ईयर अगो के आसपास कहा जाता है कि इंडिया ने जो है इक्वेटर के नॉर्थवर्ड शिफ्ट बहुत फास्ट किया था, और जब टकराई थी किससे, आपके एशिया के प्लेट से या कह सकते हैं यूरेशियन प्लेट से, तो हिमालय का जन्म हुआ। तो हम कह सकते हैं कि हिमालय जो है इस टाइम के आसपास क्या हुआ होगा, बना हुआ होगा। लेकिन बाकी सब जो भी माउंटेन्स बने हैं जो इस पीरियड में, वो हम डिसाइड कर सकते हैं कि भाई अगर कोई कैम्ब्रियन में बना है तो भाई वो बहुत पुराना है, सिल्यूरियन में बना है तो कैम्ब्रियन से कम होगा, डिवोनियन में है तो उससे भी कम, मतलब कह सकते हैं कि उसका यंगेस्ट होगा। कार्बोनिफेरस में जो इस साइड माउंटेन बने वो और यंगेस्ट होंगे, और यहाँ जो बने होंगे वो तो सबसे यंगेस्ट है।
तो देख लेते हैं कौन से माउंटेन्स कब बने हैं। तो अगर हम बात करेंगे प्री कैम्ब्रियन माउंटेन्स की, तो भाई सबसे पुराने माउंटेन्स में बोला जाता है दो माउंटेन्स है, एक है लॉरेशियनियन और आपका एल्गोमन, ठीक है। एक लॉरेशियन माउंटेन रेंज और अल्गोमन, दोनों के दोनों कहाँ पे आपका कनाडा में है। लॉरेशियन दिखा देता हूँ आपको, ये आप अगर देखोगे अगर गूगल मैप्स में तो भाई ये माउंटेन आपको माउंटेन जैसा दिखेगा ही नहीं, ऐसा लगेगा जैसे किसी गार्डन में घूम रहे हो, ठीक है। Let's see, पूरा प्लेन टाइप ही रह गया है। तो ये आपको गूगल अर्थ दिख रही है। अभी हम लोग क्या करेंगे, लॉरेशियाना माउंटेन रेंजेस की तरफ चलते हैं, कनाडा की तरफ, ठीक है। ये आपको लॉरेशियन माउंटेन्स के आसपास हम जा रहे हैं। आप देखो ये माउंटेन्स लग रहे हैं किसी भी एंगल से आपको, ये सिंपल खेलने कूदने के मैदान लग रहे हैं। अगर आप इसकी फ़ोटोज़ देखो तो इसकी फ़ोटोज़ में भाई यहाँ लोग पिकनिक मनाने जाते हैं। देखिए ये है आपकी इसकी फ़ोटोज़, ठीक है। बहुत छोटे छोटे माउंटेन्स है, मतलब कह सकते हैं कि ये अब बचे नहीं है। देखो ये पिक अच्छे से बताएगी, ये पिक आपको बता रही है कि माउंटेन्स अब छोटे छोटे रह गए हैं बस खाली, यानी एक समय बहुत बड़ा माउंटेन हुआ करता होगा, लेकिन अब क्या है छोटा सा कह सकते हैं पीक है बस खाली और कुछ नहीं, ठीक है। गांव देहात में आपको ये हल्का फुल्का ऊपर नीचे डूंगर टाइप दिखता होगा, ठीक है। तो ये क्या है आपके लॉरेशियाना माउंटेन रेंजेस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा आपके कैलेडोनियन माउंटेन्स में कौन से माउंटेन्स आएंगे, तो यहाँ पे आपके जो लेट सिलूरियन पीरियड अगर आपको याद हो, याद उसमें मैंने बताया था जियोलॉजिकल टाइम स्केल में, Silurian period, late Silurian period और Devonian period, early Devonian period के आसपास जो भी बने गए वो माउंटेन्स कैलेडोनियन माउंटेन्स होंगे। कौन से कौन से हमारे पास, तो एपेलेचियन माउंटेन्स हैं जो कि कहाँ पे थे आपके यूएसए में, अरावली माउंटेन्स है, महादेव माउंटेन्स है, ये भी कहाँ पे आपके इंडिया में। एपेलेचियन माउंटेन, अरावली और महादेव माउंटेन्स जो है ये आपके कह सकते हैं बहुत ही ज़्यादा ओल्ड है, क्योंकि लॉरेशियाना तो सबसे ज़्यादा ओल्ड है, लेकिन उससे बाद नंबर आएगा इसका जो कि आपके कैलेडोनियन माउंटेन्स में आएगा। कल को अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि भाई अरावली माउंटेन रेंज जो है किस श्रेणी में आएगा, अगर एज वाइज देखा जाए तो वो कैलेडोनियन माउंटेन्स रेंज में आएगा। अगर बात करें दूसरा माउंटेन्स की, हर्सिनियन माउंटेन रेंज, ये किस में आएंगी भाई? हर्सिनियन माउंटेन रेंज जो है एग्जाम्पल के तौर पे कहाँ पे रहेगा, जो अपर कार्बोनिफेरस जो चल रहा था, कार्बोनिफेरस जो एज है अपर कार्बोनिफेरस, उसमें पर्मियन पीरियड आता है, उस टाइम पे जो भी माउंटेन्स बने उसे हम लोग किस में डालेंगे, आपके हर्सिनियन माउंटेन रेंजेस में डालेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे Vosges, Black Forest, Altai, Tian Shan और आपका उरल माउंटेन्स, जो कि आपको पिछले लेक्चर में क्या करवाया गया था, मैपिंग करवाया गया था। तो अभी क्या करिए, आप जितने भी माउंटेन्स यहाँ दिख रहे हैं सब पे एक बार गोला करके ऐसा कर दीजिए कि भाई ये इस एज से बिलोंग करता है। अदरवाइज इसको क्या करिएगा आप स्क्रीनशॉट लेके या फिर अपने नोट डाउन करके लिख दीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लास्ट अपना जो माउंटेन रेंज आता है alpine mountains, one of the youngest mountain ranges. ये कब बनना स्टार्ट हुए? तो भाई टर्सरी पीरियड के आसपास बनना स्टार्ट हुए। कौन से कौन से माउंटेन्स है? तो रॉकीज है, हिमालयास है, अटलास माउंटेन रेंजेस है, फिर बाद में आपके आल्प्स हैं, ठीक है, पामीर नॉट जो कि आपके कह सकते हैं हिमालय के जम्मू कश्मीर के ऊपर टॉप में आते हैं, Pamir Knot, Taurus, Elbrus, Zagros, Kunlun, ये सब जितने भी माउंटेन्स आपको दिख रहे हैं ये सारे माउंटेन्स क्या है, यंगेस्ट माउंटेन रेंज के श्रेणी में आते हैं, इसलिए इसको कहा जाता है क्या, अल्पाइन माउंटेन्स और यंगेस्ट माउंटेन्स भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये तो थे कुछ माउंटेन्स। अब देखते हैं कुछ जो आपके प्रेशर होता है, ठीक है, मतलब किस प्रेशर या किस फोर्स की वजह से ये बनते हैं। तो भाई आपका ये कंप्रेशन फोर्स, सिंपल कहने का अर्थ क्या है, ये आपका वही पीछे वाली जो थियरी थी प्लेट टेक्टोनिक्स थियरी, ये कह रहा है क्या, कंप्रेस, मतलब ये कंप्रेस हो रहा है, दबाया जा रहा है इसको। ये देखो तो क्या बनेगा यहाँ पे, फोल्डिंग होगा, ये फोल्डिंग होगा। दूसरा बता रहा है टेंशन फोर्स, मतलब इसको खींचा जा रहा है, ऐसे खींचेंगे तो भाई आप देखोगे स्ट्रेचिंग होगा, ठीक है। ये डाइवर्जेंट बाउंड्री बताया जा रहा है, है ना भाई। सिंपल तौर पे अगर कहा जाए, अगर कंप्रेशन फोर्स कहा जा रहा है तो मेरे हिसाब से अगर मैं पिछली थियरी की तरफ चलूँ तो पिछली थियरी मेरे को कह रही है कंप्रेशनल फोर्स मतलब कौन सी बाउंड्री, कन्वर्जेंट बाउंड्री, समझे, ये कन्वर्जेंट बाउंड्री की बात कर रहा है। टेंसाइल फोर्स मतलब यहाँ पे किसकी बात हो रही है, डाइवर्जेंट बाउंड्री की बात हो रही है, सिंपल। और सीयरिंग फोर्स मतलब ऐसे घर्षण हो रहा है, तो यहाँ पे किसकी बात हो रही है, ट्रांसफॉर्म फॉल्ट की बात हो रही है, ट्रांसफॉर्म बाउंड्रीज, समझे। तो उसमें कैसे फोर्सेस लगेंगे, कैसे फॉल्ट्स बनेंगे, वो आपको इस इमेज में दिख रहा होगा। कंप्रेशन होगा मतलब अगर दबाया जाएगा तो भाई फोल्डिंग होगा, फोल्डिंग में आप कह सकते हो रिवर्स फॉल्ट आएगा, कोई ऊपर चला जाएगा कोई नीचे चला जाएगा, है ना, देख रहे हो ये ऊपर की तरफ जा रहा है, ये नीचे की तरफ जा रहा है। और अगर यहाँ बात करें डाइवर्जेंट बाउंड्री की तो भाई यहाँ पे क्या होगा, स्ट्रेचिंग होगा, एक दूसरे से दूर जाया जाएगा, ये यहाँ से चला जाएगा, ये यहाँ से चला जाएगा। और इसमें भी क्या होगा भाई, फॉल्ट बनेगा, क्योंकि भाई कोई अगर चीज़ खींच रही है तो ये भी क्या होगा, कोई ऊपर की तरफ जाएगा कोई नीचे की तरफ जाएगा, समझे। तो इसमें भी क्या बन रहा है आपका, देखो ब्लॉक माउंटेन्स बनेंगे, कोई ऊपर चला गया कोई नीचे चला गया, हॉर्स्ट और ग्रेबन बन रहे हैं यहाँ पे। आगे देखते हैं सीयरिंग फोर्स में क्या होगा भाई, ट्रांसफॉर्म बाउंड्री मतलब ऐसे कुछ हो जाएगा, यानी कि आपका कोई इस साइड जाएगा कोई इस साइड जाएगा, और इसमें भी आपको बहुत सारा फॉल्ट्स देखने मिलेगा। तो ये था आपका क्या कह सकते हैं कंप्रेशन फोर्सेस जो कि आपका रिएक्ट करती हैं। आगे बढ़ते हैं थोड़ा और, अब देखते हैं ये हो गया होगा आपका। अब देखते हैं classification of mountains based on location. Locations के ऊपर भी क्या होता है भाई, आपके माउंटेन्स कैटेगराइज किए जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे तीन लोकेशन टाइप दिख रहे होगा। एक तो कॉन्टिनेंटल माउंटेन्स दिख रहा है, कॉन्टिनेंटल माउंटेन्स मतलब जो कॉन्टिनेंट के अंदर है, ठीक है, मतलब भाई अफ्रीका के आसपास है, अफ्रीका के आसपास मतलब अफ्रीका में ही है, एशिया में है, आपके ऑस्ट्रेलिया में है, नॉर्थ अमेरिका में है। लेकिन उसमें भी दो श्रेणी है, कोस्टल माउंटेन्स और इनलैंड माउंटेन्स, मतलब कुछ ऐसे माउंटेन्स है जो कि कोस्ट पे है, कोस्ट पे मतलब दरिया किनारे है, और कुछ ऐसे माउंटेन्स है जो इनलैंड माउंटेन मतलब कोस्ट पे नहीं है, समुद्र किनारे नहीं है, बट कॉन्टिनेंट के बीच में है, तो उनको कहा जाता है इनलैंड माउंटेन्स। जैसे कि कोस्टल माउंटेन का एग्जाम्पल आपको दिख रहा होगा, रॉकीज, एपलेचियन माउंटेन, आल्प्स, फिर बाद में वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट, ये सब माउंटेन्स कैसे है? ये सब माउंटेन्स आपके किस श्रेणी में आएंगे? आपके कॉन्टिनेंटल बाउंड्रीज का, सॉरी ओशियनिक जो आजू बाजू आपको कोस्ट दिख रहा है, इसे कोस्टल माउंटेन्स कहा जाएगा। देख लो एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे ये अगर हम देखें इधर, देखिए ये जो आपको माउंटेन्स दिख रहे हैं, ये देखिए ये आपको रॉकीज दिख रहा है, ये है ना बाजू में पैसिफिक ओशन, तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे? Coastal mountains. Same यहाँ देखो एंडीज, ये एंडीज पूरा, ये एंडीज पर्वतमाला, ये यहाँ पे आज इसके बाजू में क्या दिख रहा है? पैसिफिक, मतलब कोस्ट पे है ये कोस्टल माउंटेन्स, समझे। इसी प्रकार अब बताइए भाई आपका हिमालयस, जो यहाँ हिमालयस दिख रहा है, क्या हिमालय के अगल बगल कोई ओशन दिख रहा है? ये हिमालय, यहाँ पे अगल बगल कोई ओशन दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। तो हम लोग इसको जो है कॉन्टिनेंटल माउंटेन तो बोलेंगे, लेकिन उस कोस्टल माउंटेन की श्रेणी में नहीं डालेंगे। कहाँ डालेंगे इसको हम लोग? इनलैंड माउंटेन में डालेंगे, मतलब ये लैंड के अंदर है, ठीक है, ये बड़े कॉन्टिनेंट एशिया कॉन्टिनेंट के अंदर है, आजू बाजू कोई ओशन दिख नहीं रहा है, तो ये जो है आपका किस में आएगा? स्पेसिफिकली इनलैंड माउंटेन्स में आएगा। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है। इनलैंड माउंटेन में आपका कहाँ पे दिख रहा है ये? हिमालयास, the Himalayas, Aravalli, ठीक है, Kunlun, Black Forest, Vosges, Maikal range, Satpura वगैरह सब क्या है आपका इनलैंड माउंटेन है। यहाँ पे आजू बाजू कोई भी आपको कोस्ट नहीं मिलेगा, मतलब कह सकते हैं कोई भी दरिया नहीं मिलेगा या ओशियंस नहीं मिलेंगे। फिर उसके बाद आपका नंबर आता है ओशियनिक माउंटेन्स, यानी ये ओशियनिक माउंटेन्स कैसे माउंटेन्स है? ये ओशियन के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है, कॉन्टिनेंट पे नहीं पाए जाए। कॉन्टिनेंट माउंटेन तो भाई कॉन्टिनेंट पे मिल रहे थे, अफ्रीका में, आपके एशिया में, नॉर्थ अमेरिका में, साउथ अमेरिका में, बट उसमें भी दो कैटेगरी थी कि एक भाई एकदम कोस्ट में मतलब दरिया किनारे है, और दूसरा जो है एकदम अंदर है, है ना, ज़मीन के अंदर है, सॉरी ज़मीन के अंदर क्या, कॉन्टिनेंट के अंदर है। लेकिन अब ओशियनिक माउंटेन्स में क्या होगा, यहाँ कॉन्टिनेंट के लेना देना नहीं, ये जो माउंटेन्स है आपके कहाँ मिलेंगे? आपके स्पेसिफिक माउंटेन जो है ये ओशियंस के बीच में मिलेंगे, यानी समुद्र के बीच में मिलेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे माउना किया, हवाई में जो एक आपका माउंटेन है ये दिख रहा है, देखो ये आपका माउना किया, आजू बाजू क्या है पूरा पैसिफिक ओशन है, ये देखो माउना किया। अगर हम इसको गूगल अर्थ पे देखें तो और अच्छे से पता चलेगा, ठीक है। इसको देख लेते हैं एक बार ताकि आपको भी आइडिया लग जाए। माउना ये एक माउंटेन रेंज है, देखो ये हमको कहाँ ले जाता है, बीच समुंदर में लेके जाएगा। तो ये जो माउंटेन है आपको कहाँ दिख रहा है, किसी कॉन्टिनेंट पे नहीं दिख रहा है। ये माउंटेन आपको कहाँ दिख रहा है, ये माउंटेन आपको स्पेसिफिकली एक समुंदर पे दिख रहा है, मतलब पैसिफिक ओशन में दिख रहा है। ये देखो ये पूरा का पूरा एक ओशन के बीच में है, तो इसे हम लोग कौन सा माउंटेन बोलेंगे, ओशनिक माउंटेन बोलेंगे, ठीक है। तो ये था आपका माउंटेन्स का category on the basis of their location. इसके पहले हम लोगों ने जो है टाइम के बेसिस पे देख लिया, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा बहुत क्या रखना है, याद रखना है। तो आज के टॉपिक के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। अगले टॉपिक में हम लोग चर्चा करते हैं फोल्ड माउंटेन्स और ब्लॉक माउंटेन्स, वो क्या होते हैं, ठीक है। I hope आप लोग को ये टॉपिक बढ़िया लगा होगा। Thank you so much.